एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है जितने भी बड़े बड़े सेक्ट के मास्टर होते हैं, वो सभी फैंग के पास आ जाते हैं और कह रहे होते हैं कि प्लीज़ तुम मेरे डिस्पल बन जाओ, तुम प्लीज़ मेरे सेक्ट में आ जाओ। सभी लोग उसे बहुत बुरी तरीके से घेर चुके होते हैं और कह रहे होते हैं कि मेरे सेक्ट में आ जाओ, मेरे सेक्ट में आ जाओ। ये घबरा जाता है और कह रहा होता है, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। आप सभी लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि मेरे सेक्ट में आ जाओ, मेरे सेक्ट में आ जाओ, लेकिन मुझे माफ़ करिएगा, मैं नहीं आ सकता हूँ, क्योंकि वो मास्टर लूचन है जिन्होंने मेरे एंसेस्टर को बाहर लाया और मैं मैं उनके सेक्ट में जाना चाहता हूँ। मैं मास्टर लूचन को अपने दिल और दिमाग से अपना टीचर मानता हूँ, लेकिन तब यहाँ पर ट्विस्ट होता है। ये जो सेकंड मास्टर होता है, ये कह रहा होता है, नहीं, बस इसे यहीं पर रोक दो। ये कह रहा होता है, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, मेरी बात सुनिए, एंसेस्टर है जो यहाँ पर अभी प्रकट हुए थे, मुझे तो ऐसा लगता है कि लूचन नहीं कुछ गड़बड़ की होगी, हो सकता है ये हमें कोई स्पेशल इफेक्ट दिखा रहा होगा। मुझे लगता है कि इसने पहले भी इस चीज़ को किया है और इसने इससे पहले भी पहले कहीं अच्छे तरीके से सीखा हो, क्योंकि आप सबको पता है ये एक इविल सेक्ट से बिलोंग करता है और वहां पर ऐसे ऐसे चीजें की जाती है, तो ये इसके लिए आसान था हमें बेवकूफ बनाना। सभी लोग सेकंड मास्टर की तरफ ही होते हैं, वो सभी लोग कह रहे होते हैं कि हाँ हाँ ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, लूचन ऐसा कुछ कर भी नहीं सकता है क्योंकि अभी अभी ये तो वापस आया है और इसका कल्टीवेशन तो दस साल से भी कम है, तो आखिर ऐसा ये कैसे कर सकता है, ये एंसेस्टर को बाहर नहीं बुला सकता है, ये पक्का किसी चाल चलने की कोशिश कर रहा है, हम लोग इसे नहीं मानते हैं। और इधर ये लूचन को चिढ़ाते हुए कह रहा होता है, चलो मैं देखूं तो जरा तुम्हारा वो दस साल पुराना बेकार सा कल्टीवेशन, हाँ हाँ मैं तुम्हें सच बता रहा हूँ, तुम्हारा सेक्ट किसी काम का भी नहीं है और हमारे सेक्ट के आगे तो वो बिल्कुल भी नहीं है, और तुम ऐसा सोचना मत कि तुम फैंग को बेवकूफ बना सकते हो अपने छलावे से। लूचन उसे कहता है, अगर मैं तुम्हें सच सच बताऊं ना तो मैं तुम्हें जरा ही पसंद नहीं करता, मैं तुम्हें शुरुआत से कभी भी पसंद नहीं करता था। हाँ तुम चाहो तो मेरे साथ कम्पीट कर सकते हो, लेकिन तुम मेरे अपोनेंट नहीं हो सकते हो क्योंकि मैं तुम्हें आराम से हरा दूंगा, मेरे बदले मेरा शिष्य लड़ेगा। वो भी हैरान हो जाता है, क्या? वो कह रहा होता है, मास्टर मैं सचमुच इसे मारना चाहता हूँ, मैं इस बंदे को नहीं छोड़ूंगा, मैं इसे अपना बदला लेना चाहता हूँ, लेकिन जब मैंने उस दिन इससे लड़ाई की थी तब मुझे हम दोनों के बीच में जो कल्टीवेशन लेवल का पावर है वो पता चल गया था और मैं इससे बहुत ज्यादा कमजोर हूँ, मैं इसे नहीं जीत पाऊंगा। वो सेकंड मास्टर हंसने लगता है और कह रहा होता है, लूचन मानना पड़ेगा तुम तो सचमुच अपने आप में ही बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग हो, तुम डरते हो मुझसे कम्पीट करने से, तुम मुझसे लड़ना नहीं चाहते हो, इसलिए तुम अपने शिष्य को कह रहे हो कि वो मेरे साथ लड़े और वो मारा जाए। मानना पड़ेगा तुम सचमुच एक बहुत ही बड़े डेविल हो, तुम्हारा स्टाइल सबसे निराला है। लूचन अपने शिष्य से कह रहा होता है कि इसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है, मैं तुम्हारे फैमिली के सबसे ताकतवर टेक्निक शैडो टेक्निक के बारे में तुम्हें बताऊंगा और मैं तुम्हें एडवांस लेवल पे लेके जाऊंगा जिससे तुम आराम से उसे हरा सकते हो। इस बात को सुनकर तो इसे भी यकीन नहीं हो रहा था क्योंकि इसकी फैमिली का सबसे ताकतवर टेक्निक होता है एक शैडो नाम का टेक्निक होता है और लूचन इसे पूरा भरोसा दिला रहा होता है कि इसे एडवांस लेवल पे लेके जाएगा। अब थोड़ी देर के बाद हमें दिखाया जाता है जहां पर लूचन उसे बताने वाला होता है कि कैसे कैसे वो कर सकता है। इधर लूचन सिस्टम की मदद ले रहा होता है क्योंकि अगर उसे शैडो टेक्निक आ गई, उसने एडवांस लेवल में कर लिया तो लूचन के पास भी ये शैडो लेवल वाली एडवांस टेक्निक आ जाएगी और ये भी फिर बहुत ताकतवर हो जाएगा। इधर सभी लोग कह रहे होते हैं कि इसका कोई भी फायदा नहीं होने वाला है, लूचन बस अपनी जान को बचाना चाहता है, उसे किसी की परवाह नहीं है, वो एक बहुत बड़ा डेविल है, इसलिए तो वो अपने शिष्य को झांसे में फंसा रहा है। लूचन अपने शिष्य से कहता है कि अब ध्यान से देखना, मैं तुम्हें इन्फिनाइट ब्लड बॉइलिंग टेक्निक को दिखाने जा रहा हूँ और ये बहुत ही ताकतवर है तुम्हारे शैडो एडवांस के लिए।
इस नाम को सुन के तो ये हैरान होता है, क्या खतरनाक नाम है। नाम बहुत खतरनाक खतरनाक रखता है। अब हम देखते हैं कि आसमान से फिर से बिजलियां कड़कने लगती है और वो जितनी बिजली होती है सारी आकर लूचन पे गिरती है। और यही होता है वो स्पेशल टेक्निक जिसमें से लूचन के अंदर से ढेर सारी पावर बाहर निकल रही होती है और वो एकदम ओवर पावर हो चुका होता है। सभी लोग उसे ही देख रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि आज ये क्या हो रहा है, क्या वो सारी बिजली आकर इस पर गिरी, लेकिन अभी भी इसे कुछ नहीं हुआ, यहाँ तक कि ये पहले से ज्यादा ताकतवर हो चुका है। लूचन इन लोगों को ऐसी ऐसी टेक्निक्स दिखा रहा होता है जिसके बारे में इन्होंने ना तो सुना था ना कभी असल में देखा था, बस ऐसे ही बुक में एक दो बार देखा था, लेकिन इन्हें क्या पता था कि ये टेक्निक सचमुच एग्जिस्ट भी करती है। और इस टेक्निक को देखने के बाद तो पर्पल भी हैरान होता है, क्योंकि आज लूचन ने पहले ही एक कारनामा करके दिखा दिया है। उसने उस क्लाउड वाली टेक्निक को पूरा कंप्लीट कर दिया और एंसेस्टर भी बाहर आ गए। और अभी वो देखो दूसरी टेक्निक का इस्तेमाल करने जा रहा है और ये कुंफू के लेवल पर एक नया नया चीज इसने हासिल कर लिया है और ये बहुत बहुत जल्दी आसमान की ऊंचाइयों को छूने वाला है। वो तो आपको अगले एपिसोड में पता चल ही जाएगा। लियू भी कह रही होती है कि आज तो सचमुच कमाल हो गया, लूचन ने मुझे ढेर सारे सरप्राइजेस दे दिए हैं, वो भी एक ही दिन में। मैंने तो ये एक्सपेक्ट भी नहीं किया था उससे। अब बस मुझे उसकी परफॉर्मेंस को देखना है, बस ये देखना चाहती हूँ कि उसका परफॉर्मेंस कैसा रहता है। अब सब चीज़ दिखा देने के बाद लूचन उससे पूछ रहा होता है क्या तुम्हें समझ आ गया? वो कहता है मेरे मास्टर आपका ये शिष्य इतना ज़्यादा चालाक तो नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे फिफ्टी परसेंट तक समझ आ गया है। मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा आपने जैसा किया बिल्कुल वैसा ही करने का। उसके बाद लूचन सेकंड मास्टर से कह रहा होता है तो चलो अब लड़ाई शुरू की जाए। ये सेकंड मास्टर कह रहा था ओह माय डियर फ्रेंड, अगर तुम अपने शिष्य को मरवाने के लिए इतने ही ज्यादा उतावले हो तो ठीक है, मैं तुम्हारी इस इच्छा को ही पूरा कर देता हूँ। तुम एक चूहे को शेर के सामने डाल रहे हो। अब हमें दिखाया जाता है कि इन दोनों का मैच शुरू होने वाला है, स्टेज सेट हो चुका है, सारे ऑडियंस भी तैयार हैं। इधर सेकंड मास्टर कह रहा होता है क्या तुम्हें सचमुच उस झूठे लूचन पर यकीन है? उसने तुम्हें कोई भी टेक्निक दिखा दी होगी और तुम्हें उसकी बातों पर विश्वास हो गया, लेकिन मैच तो शुरू हो चुका था। हम देखते हैं कि ये बहुत तेजी के साथ सीधे आगे बढ़ता है और सेकंड मास्टर भी इसे देख नहीं पाता है, तो उसके चेहरे पर लग जाता है एक जोरदार पंच। लेकिन ये पंच इतना ताकतवर नहीं होता है कि वो सेकंड मास्टर को उड़ा दे, वो किसी भी तरीके से अपने आप को संभाल ही लेता है। लेकिन सेकंड मास्टर को पंच पड़ चुका होता है, ये देखकर सबके मुंह फटे के फटे रह जाते हैं, क्योंकि सेकंड मास्टर होता है ताकतवर और लूचन ने उसे जो ट्रिक सिखाई थी ये उसी ट्रिक का एक छोटा सा हिस्सा था जिसे उसके शिष्य ने सीख लिया। ये सोच रहा होता है कि ये काम कर रहा है, बस मुझे थोड़ा सा और कंसंट्रेशन करना है, उसके बाद मैं इसे अच्छी तरीके से सीख लूंगा। सेकंड मास्टर बहुत ज्यादा गुस्से में होता है और वो कह रहा होता है कि बस अब मैंने बहुत मजाक कर लिया, मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला हूँ। ये अपनी स्वॉर्ड निकालता है, इसकी स्वॉर्ड अलग सी होती है, मतलब लचीला होता है ना वैसा वाला, और उस, उससे हमला करता है। लेकिन ये शिष्य तेज होता है, ये इसके स्वॉर्ड से बच जाता है और फिर साइड से मौका देखकर सेकंड मास्टर के पेट पे मारता है एक जोरदार लात, और ये लात इसे बहुत जोर की लगी होती है, एक ही बार में नीचे गिर जाता है। लेकिन अभी ये कह रहा होता है कि बस अब तुमने मुझे बहुत गुस्सा दिला दिया, याद रखना तुमने मुझे ये करने पे मजबूर किया है, अब मैं इसका इस्तेमाल करूंगा। वो किसी चीज़ को निकालता है और जैसे ही वो उस चीज़ को लेता है उसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होती है, कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई होती है। लेकिन यहाँ पर इससे इसे कुछ फर्क नहीं पड़ता है कि उसकी एनर्जी कितनी बढ़ी। ये जाता है सीधे उसे पंच मारने के लिए, लेकिन वो कुछ ज़्यादा ही तेज निकलता है, वो तो वहाँ से गायब हो चुका था। हमें दिखाया जाता है सेकंड मास्टर सीधे उसके पीछे आता है और वो एकदम किलर मूड में आ चुका होता है, जाता है शिष्य के पीठ पर मारता है एक जोरदार पंच, और ये हमला इसे बहुत जोर का लगा होता है। वो तो उस एक ही हमले में ढेर हो चुका होता है। और इधर ये उसे चिढ़ाते हुए कह रहा होता है बच्चे तुम्हारे दोनों हाथ तुम्हारे थाई से ज्यादा बड़े हैं, तो अपने हाथों को थोड़ा आराम दो, हाँ मैं ये मानता हूँ कि तुम्हारी पावर पहले से ज़्यादा बढ़ चुकी है, लेकिन मैं अभी तुम्हें बता देना चाहता हूँ कि जितनी तुम्हारी स्ट्रेंथ है, तुम मेरे अपोनेंट बनने के बिल्कुल भी लायक नहीं हो। लेकिन इधर हम देखते हैं कि शिष्य जो होता है, वो अपने पैरों पे वापस से खड़ा हो रहा होता है, क्योंकि उसने अभी तक हार नहीं मानी होती है। शिष्य मुस्कुरा रहा होता है और कह रहा होता है, अभी तक तो मैंने अपना बेस्ट दिया ही नहीं है, ये तो बस ट्रेलर था। इस बात को सुनकर इसे और भी गुस्सा आता है और ये कह रहा होता है कि तुम तुम भी बिल्कुल अपने मास्टर जैसे हो। अब हमें दिखाया जाता है कि वो ढेर सारी एनर्जी को इकट्ठा कर रहा होता है और वो उसी हमले का इस्तेमाल करता है जो लूचन ने उसे स्पेशल एडवांस हमला सिखाया होता है, इसी को करने के लिए जा रहा होता है। ये बहुत ज़्यादा तेज हो चुका होता है और इसे तो रिएक्ट करने का मौका भी नहीं मिलता है। उतनी देर में शिष्य उसके पास आ जाता है और उस पर लगातार पंचेस की बारिश करने लगता है। चाहकर भी सेकंड मास्टर इधर से उधर हिल नहीं पाता है और ये उसे चारों तरफ़ से मार रहा होता है। इतना घुसंड मारने के बाद इसकी हालत तो बहुत बुरी हो चुकी होती है। ये चीज़ देखकर किसी को भी अपनी आँखों पे विश्वास नहीं हो रहा होता है कि आखिर सेकंड मास्टर उससे कैसे हार सकते हैं। आखिर वो इतना ज़्यादा ताकतवर कैसे हो गया? क्या लूचैन सच कह रहा था? क्या उसके पास सचमुच कोई ऐसी टेक्निक थी जिससे उसका ये शिष्य और भी ज़्यादा ताकतवर हो गया? नहीं, मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि सेकंड मास्टर हार जाएँगे। अभी भी लेकिन इसने भी हार नहीं मानी होती है। ये इतने हमले खाने के बाद भी वापस से उठने लगता है और इधर ये उसके सर पे तलवार रखता है और कह रहा होता है, सेकंड मास्टर, मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम अपनी अगली ज़िंदगी में एक अच्छे इंसान बनोगे और अच्छा काम करोगे, ऐसे बुरे काम बिल्कुल भी नहीं करोगे। लेकिन इधर ये ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है और कह रहा होता है, तुम्हें क्या लगता है, तुमने मुझे हरा दिया? ये वापस से उठ खड़ा होता है। मेरे दोस्त, अभी तो ये लड़ाई बस शुरू हुई है। अभी तो तुम बस आगे आगे देखो कि कितने सारे पावर लेवल सभी अनलॉक होते हैं। अभी तो लूचन की भी लड़ाई बाकी है। अगर तुम लोग को लूचन की लड़ाई देखनी है तो क्या कर रहे हो, जल्दी करो और कमेंट करो। कमेंट पे करें, कमेंट करो, लिखो लूचन वर्सेस सेकंड मास्टर, तभी जल्दी एपिसोड लाऊँगा, वरना ऐसे भी लाने ही वाला हूँ।